Rajasthan का एक ऐसा दुर्ग जहां अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए योद्धाओं ने हंसते हंसते अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। राजस्थान का एक ऐसा दुर्ग जहां वीरांगनाओं ने हंसते हंसते JOHAR को अपना लिया, और एक बार नहीं बल्कि तीन तीन बार JOHAR की घटना हुई। JOHAR का मतलब होता है जब कोई भी महिला जीवित अग्निकुंड में कूद जाती है, यानी जीवित अपने आप को अग्नि में समर्पित कर देती है और मृत्यु को गले लगा लेती है, केवल अपने सम्मान, स्वाभिमान और सतीत्व की रक्षा के लिए, तो इसको हम JOHAR की घटना कहते हैं। राजस्थान का एक ऐसा दुर्ग जो राजस्थान के अधिकांशतः इतिहास को अपने अंदर समेटे हुए है। आप समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूं राजस्थान के चित्तौड़गढ़ दुर्ग की। और राजस्थान के चित्तौड़गढ़ दुर्ग से रिलेटेड इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी ए से लेकर जेड तक कंप्लीट जानकारी दूंगा, ताकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में तो बेनिफिट हो ही, इसके साथ साथ आपको ये वीडियो देखने में मजा आ जाए। अगर आपका इतिहास अच्छा है, अगर आपकी HISTORY अच्छी है, तो मेरी सलाह है आपके लिए, आपको फिर भी ये वीडियो देखना चाहिए। मैं रमन भारद्वाज, भारद्वाज क्लासेस से, और आपके लिए इस वीडियो में यानी कि राजस्थान के दुर्ग, FORT of Rajasthan के पार्ट सेकंड में चित्तौड़ दुर्ग से रिलेटेड सारी जानकारियां लेकर आया हूं। तो आइए हम राजस्थान के चित्तौड़ दुर्ग के बारे में पढ़ते हैं। चित्तौड़ का किला राजस्थान के अजमेर जिले से लगभग दो सौ तैंतीस किलोमीटर की दूरी पर है, जो कि राजस्थान के दक्षिण में एक जिला है चित्तौड़ जिला, वहां पर बना हुआ है। चित्तौड़ जिले में एक पठार है, ये एक प्लेट्यू है जिसको हम बोलते हैं मेसा का पठार या प्लेट्यू ऑफ मेसा। तो इस मेसा के पठार पर ही यह दुर्ग बनाया हुआ है। अब देखो इस दुर्ग का निर्माण किसने कराया, तो ये जानकारी हमको कुछ स्रोतों से, कुछ पुस्तकों से मिलती है, वहां से पता चलता है इसका निर्माण किसने कराया। जैसे एक तो राजस्थान के कवि हुए हैं श्यामल दास, इन्होंने लिखी है वीर विनोद। एक हुए हैं मुनोत नैणसी, जिन्होंने लिखा है मुनोत नैणसी ख्यात, और एक पुस्तक है कुमारपाल प्रबंध। तो इन पुस्तकों से हमको ज्ञात होता है कि कहीं पर तो यह बताया हुआ है कि चित्तौड़ दुर्ग का निर्माण चित्रांगद मौर्य ने किया, कहीं यह बताया हुआ है कि चित्तौड़ दुर्ग का निर्माण चित्रंग मौर्य ने किया, और कहीं पर यह बताया हुआ है कि चित्तौड़ दुर्ग का निर्माण चित्रांग मौर्य ने किया। तो यही चित्रांगद या चित्रंग या चित्रांग धीरे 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 विकृत होकर यह बना चित्रकूट, और चित्रकूट से बाद में धीरे धीरे यह बन गया चित्तौड़। तो इस तरीके से इसका यह नाम पड़ा चित्तौड़। अब देखो ध्यान रखना, चित्तौड़ के दुर्ग के अधिकांश भाग का जो निर्माण कराया वो महाराणा कुंभा ने कराया, इसलिए महाराणा कुंभा को आधुनिक चित्तौड़ दुर्ग का निर्माता कहते हैं। कौन थे महाराणा कुंभा? देखो महाराणा कुंभा मेवाड़ के शासक थे। सन चौदह सौ तैंतीस से और चौदह सौ अड़सठ ईस्वी तक वो मेवाड़ के शासक रहे। बाद में इनके पुत्र ने चौदह सौ अड़सठ में कटार घोंपकर इनकी हत्या कर दी थी। अब महाराणा कुंभा के बारे में डिटेल से तो देखो जब मैं मेवाड़ के इतिहास का आपसे डिस्कशन करूंगा, जब चर्चा करूंगा तो वहां पर चर्चा करूंगा महाराणा कुंभा के बारे में, क्योंकि केवल महाराणा कुंभा का अगर यहाँ पे टॉपिक लेता हूं तो बहुत कुछ बताने के लिए महाराणा कुंभा के बारे में। वापस चित्तौड़ के दुर्ग पर आ जाता हूं। देखो चित्तौड़ के दुर्ग की एक ज्योग्राफिक इंपॉर्टेंस थी रियासत काल में, यानी कि एक भौगोलिक महत्व रखता था ये किला। कैसे?
कि दिल्ली का कोई भी शासक होता था, अगर उसको गुजरात की ओर जाना है या उसको मालवा की ओर जाना है तो उसके रास्ते में चित्तौड़ आता था। तो यानी कि दक्षिण का जो रास्ता होता था, दक्षिण भारत की ओर जाने का जो रास्ता है वो इस ओर से गुजरता था। अब अगर दिल्ली के किसी शासक को मालवा की ओर जाना है तो चित्तौड़ की ओर से होकर जाना पड़ेगा, इसलिए चित्तौड़ को हम मालवा का प्रवेश द्वार भी कहते थे। इसी तरीके अगर इसी तरीके से अगर आप दक्षिणी दक्षिण से राजस्थान में एंट्री करेंगे तो चित्तौड़ आपके रास्ते में आता है, इसलिए चित्तौड़ के दुर्ग को हम दक्षिणी राजस्थान का प्रवेश द्वार भी बोलते हैं। तो ये सवाल बन सकता है, पूछा जा सकता है कि मालवा का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? चित्तौड़ को। और दक्षिणी राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? चित्तौड़ को। इसके अलावा और भी चित्तौड़ के उपनाम है चित्तौड़गढ़ दुर्ग के, जो आपको समझ लेने चाहिए क्योंकि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एक तो चित्तौड़गढ़ के दुर्ग को हम राजस्थान का गौरव कहते हैं। गौरव क्यों? क्योंकि ये अपने आप में गौरव, राजस्थान के गौरव गाथा को लिए हुए, राजस्थान के इतिहास को लिए हुए। इसके अलावा चित्तौड़ के दुर्ग को हम राजस्थान के सभी दुर्गों का सिरमौर भी बोलते हैं। सिरमौर का मतलब मुकुट, यानी कि सबसे श्रेष्ठ भी इसको हम बोलते हैं। अब देखो, वैसे राजस्थान का ये जो इसको सन दो हज़ार तेरह में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया, यानी यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में। कब किया? इक्कीस जून सन दो हज़ार तेरह। राजस्थान का ये एकमात्र ऐसा किला नहीं है जिसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में लिया, इसके साथ टोटल छह किलों को लिया गया था, यानी कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग सहित। तो वर्ष दो हज़ार तेरह में राजस्थान के किन दुर्गों को, किन किलों को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया, उसके लिए बड़ी सरल ट्रिक है। और ट्रिक क्या है? आम, गाजर, चीकू, सिंपल। यानी आम से आमेर, गा से गागरोन, जै से जैसलमेर, रे से रणथंभौर, ची से चित्तौड़ और कु से कुंभलगढ़। तो ये टोटल छह ऐसे किले थे जिनको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। अब चित्तौड़ दुर्ग में हुए शाकों के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, यहां पर टोटल तीन शाके हुए। शाका क्या होता है समझना कि जब युद्ध होता है तो एक तो योद्धा जाता है युद्ध भूमि में लड़ने के लिए, जिसको हम बोलते हैं केसरिया करना, और साथ ही जो वीरांगनाएं होती हैं, जो स्त्रियां होती हैं, वो जिंदा अग्नि कुंड में कूद जाती हैं, अपने आप को अग्नि में समर्पित कर लेती हैं, इसको बोलते हैं JOHAR. तो जिस युद्ध में केसरिया और JOHAR दोनों घटनाएं होती हैं वहां उसको हम बोलते हैं शाका। और जिस युद्ध में दोनों में से कोई भी एक घटना ना हो, जैसे युद्ध तो होगा लेकिन महिलाएं अगर JOHAR ना करें तो उसको हम बोलते हैं अर्धशाखा। राजस्थान का एकमात्र जैसलमेर दुर्ग ऐसा रहा जहां पर अर्धशाखा हुआ था, मतलब वहां पर युद्ध तो हुआ लेकिन JOHAR नहीं हुआ था। लेकिन चित्तौड़ दुर्ग की बात करते हैं, जैसलमेर को भी छोड़ते हैं। चित्तौड़ दुर्ग में टोटल तीन शाके हुए थे। पहला शाखा हुआ था सन तेरह सौ तीन में, दूसरा हुआ था सन पंद्रह सौ पैंतीस में और तीसरा हुआ था पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ यानी पंद्रह सौ सरसठ अड़सठ में। पहले शाके की बात करते हैं सन तेरह सौ तीन में। ये तो अभी सुर्खियों में भी रहा, हाईलाइट रहा कि चित्तौड़ के जो शासक थे वो रावल रतन सिंह थे, उनकी रानी थी पद्मिनी, और चित्तौड़ पर आक्रमण किया था दिल्ली सल्तनत के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने। तो देखो, अलाउद्दीन खिलजी अट्ठाईस जनवरी सन तेरह सौ तीन को दिल्ली से चला और छब्बीस अगस्त सन तेरह सौ तीन को चित्तौड़ के दुर्ग पर उसका अधिकार हो गया था। अब यहां पर वीरांगनाओं ने अपने सम्मान, स्वाभिमान और सतीत्व की रक्षा के लिए जिंदा अग्निकुंड में कूद गई थी, इसलिए यहां पर JOHAR भी हुआ था और योद्धा लड़े थे तो केसरिया भी हुआ था। अब दूसरे शाके पर चलते हैं। देखिए, दूसरा जो शाका हुआ था वो हुआ था आठ मार्च सन पंद्रह सौ पैंतीस को। दूसरे शाके के समय चित्तौड़ के जो शासक थे वो थे विक्रमादित्य। विक्रमादित्य की माता थी कर्मावती, या इतिहास में इनको कर्णावती के नाम से भी जाना जाता है। देखो समझना, महाराणा सांगा का नाम, नाम आपने जरूर सुना होगा। महाराणा सांगा की धर्मपत्नी थी कर्मावती या कर्णावती, और इनकी ही संतान थे विक्रमादित्य और उदय सिंह। तो महाराणा सांगा की तो सन पंद्रह सौ अट्ठाईस में पंद्रह सौ अट्ठाईस में मृत्यु हो गई थी, और महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद उनके अल्पवयस्क पुत्र, यानी कि ये वयस्क नहीं थे, मेवाड़ के शासक बन गए। अब इनके समय क्या हुआ, सन पंद्रह सौ पैंतीस में गुजरात के जो शासक थे बहादुर शाह, उसने चित्तौड़ पर चढ़ाई शुरू कर दी, चित्तौड़ पर आक्रमण कर दिया। अब इस समय विक्रमादित्य और उदय सिंह, कर्णावती के जो दोनों पुत्र थे, वो वयस्क नहीं थे, तो कर्णावती ने क्या सोचा कि इन दोनों को तो मैं भेज देती हूं अपने नाना के पास में। इनके नाना थे बूंदी में, तो यानी इन दोनों को तो भेज दिया ननियाल। और इसके अलावा चित्तौड़गढ़ के दुर्ग का जो दायित्व है वो प्रतापगढ़ के एक ठाकुर थे बाघ सिंह, बाघ सिंह को सौंप दिया। अब पंद्रह सौ पैंतीस में बड़ा जबरदस्त युद्ध हुआ, तो इस युद्ध में योद्धाओं ने केसरिया भी किया और वीरांगनाओं ने कर्णावती या कर्मावती के नेतृत्व में JOHAR की घटना को अंजाम दिया। तो ये दूसरा शाका हुआ था आठ मार्च सन पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी को। अब देखिए, इसके बाद जो तीसरा शाका हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ सड़सठ सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट में। ये हुआ था पच्चीस फरवरी पच्चीस फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी को। क्या हुआ था यहां पर देखो, पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के समय मेवाड़ के जो शासक थे वो थे उदय सिंह, और अकबर की सेना ने चित्तौड़ पर चढ़ाई शुरू कर दी थी। तो जब चित्तौड़ को काफी समय तक उन्होंने घेरे रखा तो चित्तौड़ के सेना नायकों, चित्तौड़ के मुख्य सिसोदिया सरदारों द्वारा महाराणा उदय सिंह को तो सुरक्षित भेज दिया गया गोगुंदा। गोगुंदा वर्तमान में उदयपुर में आता है। और महाराणा उदय सिंह जब गोगुंदा गए तो उन्होंने चित्तौड़ के दुर्ग की रक्षा का कार्यभार दो व्यक्तियों पर सौंपा। एक तो थे जयमल राठौड़ और दूसरे थे पत्ता सिसोदिया। तो महाराणा उदय सिंह यहां से चले गए थे और इसके अलावा जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया ने अकबर की सेना के साथ युद्ध किया। तो पंद्रह सौ अड़सठ में भी यहां पर यह युद्ध हुआ जिसमें योद्धाओं के द्वारा केसरिया किया गया और वीरांगनाओं ने JOHAR की घटना को अंजाम दिया। देखो JOHAR यहां किसके नेतृत्व में हुआ था? पत्ता सिसोदिया की जो वाइफ थी, जो धर्मपत्नी थी, उनका नाम था फूल कंवर। तो फूल कंवर के नेतृत्व में सभी वीरांगनाओं ने JOHAR की घटना को अंजाम दिया था। और पच्चीस फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को अकबर की सेना का चित्तौड़ के दुर्ग पर अधिकार हो गया था। अब देखो यहां एक बड़ी रोचक, बड़ी इंटरेस्टिंग घटना है। वो क्या है कि इस युद्ध से पहले जो है वो जयमल राठौड़ घायल हो गए थे। उनके पैर में जो है एक तीर आकर लग गया था जिससे उनसे चला नहीं जा रहा था। तो जब वो युद्ध करने के लिए जाने लगे तो उनसे बैलेंस नहीं हुआ, यानी खड़ा नहीं हुआ जा रहा था, वो लचक कर चल रहे थे। तो यहां पर एक व्यक्ति हुए कल्ला राठौड़। उन कल्ला राठौड़ ने क्या किया, जयमल राठौड़ को अपने कंधे पर बैठा लिया और अकबर की सेना से युद्ध करने चल दिए। तो दो तलवारें तो हो गई जयमल राठौड़ के हाथ में और दो तलवारें हो गई कल्ला राठौड़ के हाथ में। और वो जब मुगल सेना से युद्ध कर रहे तो ऐसा लग रहा है जैसे कि चार हाथों वाला कोई देवता चित्तौड़ की सेना की ओर से लड़ रहा है। तो ध्यान रखना, कालांतर में इसी कारण कल्ला राठौड़ की जो ख्याति हुई वो चार हाथों वाले देवता के रूप में प्रसिद्ध हुए। यानी पूछा जा सकता है आपसे कि चार हाथों वाले देवता के रूप में किसे पूजा जाता है, तो वो कौन है? कल्ला राठौड़। तो ये तीसरे शाके की बात हो गई। अब मैं बात करूंगा विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ की। देखो विजय स्तंभ क्या है, किसने इसका निर्माण कराया, क्या इसकी विशेषता है, ये समझने के लिए एक बार हम चलते हैं जरा इतिहास में, पास्ट में चलते हैं। सन चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ तक मेवाड़ के जो शासक थे वो थे महाराणा कुंभा। अभी वीडियो में थोड़ी देर पहले भी मैंने उनका जिक्र किया आपके साथ। महाराणा कुंभा के पिता थे महाराणा मोकल, और महाराणा मोकल की दो व्यक्तियों ने हत्या कर दी थी। एक का नाम था चाचा और एक का नाम था मेरा। इन्होंने मार दिया। महाराणा कुंभा जब मेवाड़ के शासक बने तो उन्होंने अपने पिता के हत्यारों को तो मार दिया। किसको? चाचा और मेरा को। चाचा और मेरा का एक साथी और था जिसका नाम था महपा पंवार। महपा पंवार यहां से भाग गया और यहां से भागकर उसने शरण ली मालवा का एक शासक था जिसका नाम था महमूद खिलजी। महमूद खिलजी ने उसको अपने यहां पर शरण दे दी। जब महाराणा कुंभा को इस बात का पता चला तो महाराणा कुंभा ने कहा कि भैया देखो, महपा पंवार जो है वो मेरा दुश्मन है, वो मुझे वापस सौंप दो। महमूद खिलजी ने देने से मना कर दिया। तो महाराणा कुंभा ने महमूद खिलजी के साथ युद्ध किया और इस युद्ध को नाम दिया गया सारंगपुर का युद्ध। ये हुआ था सन चौदह सौ सैंतीस, थर्टी सेवन ईस्वी में। इस युद्ध में क्या किया, महाराणा कुंभा ने महमूद खिलजी को बंदी बना लिया और छह महीने तक उसको बंदी बनाए रखा। बाद में जब उसने क्षमा मांगी, क्षमा याचना की, तो महमूद खिलजी को जाने दिया और महपा पंवार को मारकर अपने पिता के हत्या की बदला उसने ले लिया। अब सारंगपुर के युद्ध में जब महाराणा कुंभा जीते सन चौदह सौ सैंतीस के सारंगपुर के युद्ध में, तो इस युद्ध में विजय के उपलक्ष्य में यानी जीतने की खुशी में महाराणा कुंभा ने इस विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ का निर्माण कराया।
कब चालू हुआ? देखो, अब विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ के इसकी विशेषताओं के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। इसका निर्माण सन चौदह सौ चालीस में शुरू किया गया था और चौदह सौ अड़तालीस तक इसको पूरा किया गया। विजय स्तंभ जो है वो भगवान विष्णु को समर्पित है। कभी अगर आप देखने जाओ या वैसे देख ही रहे हैं आप यहाँ वीडियो में, यहां पर बहुत सारी ये मूर्तियां बनी हुई हैं इस विजय स्तंभ पर, ये भगवान विष्णु की मूर्तियां हैं। इसलिए विजय स्तंभ जो है वो भगवान विष्णु को समर्पित है, इसीलिए इसको विष्णु ध्वजगढ़ भी बोलते हैं। ध्यान रखना, विष्णु ध्वजगढ़ इसको किसने कहा? उपेंद्र नाथ ने कहा। इसके अलावा और भी अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है, जैसे विक्ट्री टावर भी बोलते हैं। विक्ट्री टावर क्यों? क्योंकि जीत की खुशी में बनाया गया। इसके अलावा भारतीय मूर्ति कला का विश्वकोश भी इसको कहते हैं। ये नाम किसने दिया? देखो, डॉक्टर गोट्स थे जिन्होंने इसको भारतीय मूर्ति कला का विश्वकोश कहा। इसके अलावा देखो, कर्नल जेम्स टोड, जिनको राजस्थान के इतिहास का जनक कहा जाता है, राजपुताना के इतिहास का पिता कहा जाता है, father of history of Rajasthan कहा जाता है। तो उन्होंने देखो क्या कहा है इसके बारे में कि भले ही कुतुब मीनार विजय स्तंभ से बड़ा हो, ऊंचा हो, लेकिन विजय स्तंभ की जो कारीगरी है वो कुतुब मीनार से बेहतर है। मतलब सरल से शब्दों में कर्नल जेम्स टोड ने विजय स्तंभ को कुतुब मीनार से बेहतर इमारत बताया। इसी तरीके से एडगर फर्ग्यूसन ने विजय स्तंभ की तुलना रोम के टार्जन से की है। कुछ और बातें हैं, देखो, एक तो विजय स्तंभ की जो हाइट है वो टोटल है एक सौ बीस फीट, ये नौ मंजिला इमारत है और यहां इसमें इसके आधार की जो चौड़ाई है वो है तीस फीट, थर्टी फीट। इसके अंदर टोटल एक सौ सत्तावन यानी एक सौ सत्तावन सीढ़ियां बनी हुई है। यहां अगर आप इसको देखेंगे तो तीसरी मंजिल पर आपको नौ बार अल्लाह लिखा हुआ मिलेगा। ये सवाल आया हुआ है कि विजय स्तंभ की कौन सी मंजिल पर कितनी बार अल्लाह लिखा हुआ है, तो तीसरी मंजिल पर नौ बार अल्लाह लिखा हुआ है। इसके अलावा एक और विशेषता है, इसकी जो आठवीं मंजिल आप देखेंगे तो आठवीं मंजिल पर आपको कोई भी मूर्ति नहीं दिखेगी। एक बार ऐसा भी हुआ था कि आसमान से बिजली गिरने के कारण इसकी नौवीं मंजिल जो है वो क्षतिग्रस्त हो गई थी। बाद में महाराणा स्वरूप सिंह के द्वारा इसका जीर्णोद्धार कराया गया, यानी वापस उस नौवीं मंजिल को फिर से बनाया गया। तो अगर कभी भूल ही जाओ तो सीधे आप ऐसे ध्यान रख लेना कि इसका जब रूप बिगड़ा, बिजली गिरने से जब इसका रूप या स्वरूप बिगड़ा तो किसने सही कराया? महाराणा स्वरूप सिंह ने। बड़ा आसान है इसको याद रखना। अब देखो समझना, बहुत से स्टूडेंट कीर्ति स्तंभ और कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति को एक ही समझते हैं, जबकि कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ या विक्ट्री टावर अलग है, जो कि अभी हमने पढ़ा है, और कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति अलग है। देखो प्रशस्ति क्या होती है, पुराना जो भी आपको इतिहास देखने को मिलता है वो कहीं ना कहीं शिलाओं पर या अलग अलग जगह लिखा हुआ होता है। शिला मतलब पत्थर, तो शिला पर अगर कुछ लिखा हुआ है तो उसको हम बोलते हैं शिलालेख, या किसी इमारत पर अगर लिखा हुआ है तो उसको शिलालेख या स्मारक लेख बोल दिया जाता है। लेकिन अगर किसी शिलालेख पर पर्टिकुलर किसी राजा के बारे में गुणगान किया हुआ, उसके बारे में ही बताया हुआ है, उसकी गाथाएं लिखी हुई हैं, तो उसको हम बोलते हैं प्रशस्ति। तो यहां पर देखो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति, इसका पूरा नाम है जैन कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति।
जिसका निर्माण दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी यानी दसवीं टेंथ इलेवेंथ सेंचुरी में व्यापारी थे, जैन व्यापारी, जिनका नाम था जीजा, उनके द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। अब देखो यहां ये जो प्रशस्ति लिखी हुई है ना, इस प्रशस्ति को अत्रि भट्ट के द्वारा लिखना शुरू किया गया था और बाद में वो इसको पूर्ण नहीं कर पाए थे, तो इसको पूरा करने का जो काम किया था वो अत्रि भट्ट के पुत्र थे, बेटे थे, जिनका नाम महेश भट्ट। महेश भट्ट आप चाहो तो याद रख लेना, जो पिक्चरें बनाते हैं बॉलीवुड में, हालांकि वो महेश भट्ट अलग है, ये महेश भट्ट अलग थे। अब देखो ये जो जैन कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति, इसकी टोटल हाइट है पचहत्तर फीट यानी पिचहत्तर फीट, और ये किसको समर्पित है? जैनियों के जो तीर्थंकर हैं आदिनाथ, तो भगवान आदिनाथ को समर्पित है ये। ध्यान रखना, ऐसा ही सवाल पटवार की एग्जाम में पूछा गया था कि जैन कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति किसको समर्पित है, तो भगवान आदिनाथ को समर्पित है ये प्रशस्ति। इसी दुर्ग में स्थित अन्य महत्वपूर्ण स्थलों की अगर बात करें तो एक तो है सतबीस देवरी। सतबीस का मतलब देखो क्या है, सत का मतलब सात और बीस का मतलब बीस, यानी कि सत्ताईस। तो यहां पर टोटल क्या है, सत्ताईस अलग अलग मंदिर हैं, और इन सत्ताईस मंदिरों में किसकी मूर्तियां हैं? जैन संप्रदाय के जो टोटल चौबीस तीर्थंकर यानी जो भी चौबीस भगवान हुए हैं उन सबकी मूर्तियां यहां पर हैं, उनको बोलते हैं सतबीस देवरी। इसके अलावा चित्तौड़ दुर्ग में मीरा मंदिर भी स्थित है, ये बहुत प्रसिद्ध है। मीरा मंदिर को पहले कुंभ श्याम मंदिर बोलते थे, वर्तमान में उसको मीरा मंदिर बोला जाता है। और मीरा मंदिर में अगर आप जाएंगे तो यहां पर मीरा जी की कोई मूर्ति नहीं लगी हुई है, मीरा जी की केवल एक फ्रेम फ्रेम पर एक फोटो लगाई हुई है, वो मीरा मंदिर के अंदर है। मीरा मंदिर के सामने ही एक छतरी स्थित है जो मीरा के गुरु जी की है। मीरा के गुरु कौन थे? संत रैदास। तो रैदास की छतरी स्थित है मीरा मंदिर के सामने। इसके अलावा कुछ बातें और, चित्तौड़ का दुर्ग राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। लिविंग फोर्ट का मतलब सबसे बड़ा आवासीय किला। चित्तौड़ के दुर्ग को अगर आप गूगल मैप से देखें यानी कि सैटेलाइट इमेज देखें तो आपको ये व्हेल मछली के समान नजर आता है। पूछा जा सकता है सवाल आपसे कि राजस्थान का ऐसा कौन सा किला है जो व्हेल मछली के समान नजर आता है। इसके अलावा और इंपॉर्टेंट कि चित्तौड़ का किला राजस्थान का एकमात्र ऐसा किला है जहां पर खेती भी की जाती है। अब देखो चित्तौड़गढ़ दुर्ग से रिलेटेड मैंने प्रयास किया कि आपको लगभग हर तरह की जानकारी रोचक तरीके से उपलब्ध करा सकूं। इसी वीडियो की इसी पार्ट की जो नेक्स्ट सीरीज रहेगी यानी कि पार्ट थर्ड जो रहेगा उसमें हम किसी और दुर्ग के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको समझ में आया तो इस वीडियो को आप शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.